Manoj competitive classes के यूट्यूब चैनल में मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों, बिहार एसएससी से संबंधित उसी से रिलेटेड ये हम एक नया सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, Edu_Teria का बिहार_सामान्य_अध्ययन। इसमें कुल जो है सैंतीस सेट दिया हुआ है और प्रत्येक दिन जो है हम एक एक सेट देंगे। जिनको भी बिहार एसएससी का एग्ज़ाम देना है इसको देख करके ज़रूर जाइएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिएगा, पहला क्वेश्चन है, बिहार के किस भाग में, किस भाग से सर्वप्रथम पुरापाषाण कालीन औजार प्राप्त हुए, हुए हैं? तो इसका आंसर जो होगा आपका दक्षिणी भाग से। चलिए अगला क्वेश्चन है, बिहार को जानने के लिए सर्वाधिक प्राचीन साहित्यिक स्रोत है। तो सर्वाधिक प्र-, प्राचीन जो है साहित्यिक स्रोत जो है आपका अथर्ववेद है। अगला क्वेश्चन है, बिंबिसार ने मगध की राजधानी जो है कहाँ बनाया? मगध की राजधानी जो है गिरिव्रज या राजगृह, गिरिव्रज या राजगृह। अगला क्वेश्चन है, मौर्यकालीन नगर प्रशासन में कितनी समितियों का सहयोग प्राप्त था? कितनी समितियों का सहयोग प्राप्त था? तो इसका आंसर होगा छः। इसका आंसर हो जाएगा छः। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन कहाँ किया गया था? तो देखिए इसका हम ट्रिक भी बताए हैं, जो आयोजन स्थल है इसका जो है रावे पाकू होता है। तो पूछ रहा है क्या वहाँ तीसरा रावे पा, यानी पहला जो राजगिरी, दूसरा वैशाली, तीसरा पाटलिपुत्र, तो यही पूछ रहा है आपसे, और चौथा जो है कुंडलवन जम्मू कश्मीर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूफी प्रसिद्ध सूफी संत मखदूम सरफुद्दीन अहिया मनेरी की दरगाह जो है कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर जो हो जाएगा आपका बिहार शरीफ हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? बिहार शरीफ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तुगलक काल के समय बिहार में, सॉरी, तुगलक काल के समय में बिहार की राजधानी कहाँ थी? बिहार की राजधानी कहाँ थी? तो ये बिहार शरीफ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मिथिला के कर्नाट वंश के शासकों की राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर जो हो जाएगा आपका सिमरावगढ़। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सिमरावगढ़। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नौवां क्वेश्चन है, इब्राहिम लोदी के शासनकाल में बिहार का वह सूबेदार जिसने सुल्तान के विरुद्ध विद्रोह किया, सुल्तान के विद्रोह विरुद्ध जो है विद्रोह किया, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दरिया खां नुहानी, दरिया खां नुहानी। अगला क्वेश्चन है, खिलजी वंश के समय के कुछ सिक्के किस क्षेत्र से प्राप्त हुए? खिलजी वंश के समय खिलजी वंश के समय कुछ सिक्के किस क्षेत्र से प्राप्त हुए? तो इसका आंसर हो जाएगा भोजपुर। इसका आंसर हो जाएगा भोजपुर आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, वह प्रथम मुगल सम्राट जिनका राज्याभिषेक बिहार में हुआ, तो जिसका राज्याभिषेक बिहार में हुआ वो कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा फर्रुखसियर। ये जो है भय यानी कि डर के मारे जो है ये पटना आ गया था और इसका जो है पटना में ही राज्याभिषेक हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बिहार में सैनिक अभियान आयोजित करने वाला पहला सुल्तान कौन था? सैनिक अभियान जो है आयोजित करने वाला पहला सुल्तान कौन था? तो इल्तुतमिश था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसकी पुत्री का नाम जो है रजिया सुल्तान था। आगे, बंगाल के किस नवाब ने मुंगेर को राजधानी बनाया? बंगाल के किस नवाब ने मुंगेर को राजधानी बनाया? तो इसका आंसर हो जाएगा मीर कासिम। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन है, बिहार को अलग राज्य के रूप में स्थापित करने के लिए किस राजनेता का सक्रिय योगदान रहा? किस नेता का सक्रिय योगदान रहा? तो इसका आंसर हो जाएगा दिल्ली, यानी सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के पहले सत्याग्रही कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी श्री कृष्ण सिंह। इसका आंसर हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह। आगे बढ़ते हैं। पटना का चर्चित सचिवालय गोलीकांड कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस। अगला क्वेश्चन है, बिहार बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो इसका आंसर आप सभी जानते भी होंगे, वीर कुंवर सिंह। ठीक है, आरा से थे। आगे अगला क्वेश्चन है, बिहार में हुए नोनिया विद्रोह के दौरान कौन सा जिला प्रभावित हुआ था? तो इसका देखिएगा, इसमें जो है सारण था, वैशाली था और पूर्णिया था। ये जो चंपारण है ये आपका नहीं था। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक, दो और चार, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के दौरान हुए नशाबंदी आंदोलन में बिहार का कौन सा क्षेत्र प्रभावित हुआ? तो बिहार का जो है ये मुख्य रूप से ये शाह शाहाबाद जो है ये आरा में पड़ता है और ये गया, तो इसमें मुख्य रूप से जो है आपका शाहाबाद था। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ई, यानी कि एक से अधिक। अगला क्वेश्चन, बिहार में बिहार में किसान आंदोलन को प्रसारित करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया था किसने? तो इसका आंसर हो जाएगा ई, यानी कि इनमें से सभी जो भी थे सब सबका योगदान था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिहार में कौमी सेवक दल का स्थापना हुआ था, यानी कि बिहार में कौमी सेवक दल का स्थापना जो है कब हुआ था? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि 27 नवंबर 1921। अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन बिहार में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य केंद्र था। तो मुख्य केंद्र जो था वो पटना और भागलपुर था, पटना और भागलपुर था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिहार पहुंचने वाले प्रथम यूरोपीय व्यापारी कौन थे? तो प्रथम यूरोपीय व्यापारी जो थे आपका पुर्तगाल थे। आगे, बिहार में होम रूल आंदोलन के अध्यक्ष थे, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मजह मजहरुल हक, मजहरुल हक। आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, देशेर कथा यानी देश की बात के लेखक कौन थे? देश की बात के लेखक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सखाराम गणेश देउस्कर। चलिए अगला क्वेश्चन है, बिहार प्रांत का गठन जो है कब किया गया था? बिहार प्रांत का गठन जो है कब किया गया था? तो 22 मार्च 1912 को। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है? राज्यपाल द्वारा जो है मुख्यमंत्री की नियुक्ति की, की जाती है, तो इसका आंसर जो है आपका एक सौ चौंसठ अनुच्छेद के तहत। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राज्य का वास्तविक प्रधान, राज्य का जो है वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बिहार, यानी कि मुख्यमंत्री, ऑप्शन बिहार मुख्यमंत्री। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज्य संस्थाओं संस्थानों में महिलाओं को 50% आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो ये जो है आपका अपना बिहार, यानी कि बिहार सरकार जो है 50% महिलाओं को आरक्षण। आगे, बिहार विधानसभा में अनारक्षित सीटों की संख्या, अनारक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर जो है आपका सी होगा 203। आगे देखिएगा, स्वतंत्रता पश्चात बिहार में पहला चुनाव कब कराया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में।
अगला क्वेश्चन, बिहार के किस जिला किस जिला में सोमेश्वर की पहाड़ियाँ सोमेश्वर की पहाड़ियाँ स्थित है? तो बिहार के जो है आपका पश्चिमी चंपारण में सोमेश्वर की पहाड़ियाँ जो है स्थित है। विधान परिषद में सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो इसका आंसर जो है आप सभी जानते भी होंगे, छः वर्ष का। आगे अगला क्वेश्चन है, आपातकाल के समय किसी भी राज्य में विधानसभा की अवधि कब तक बढ़ाई जा सकती है? कब तक बढ़ाई जा सकती है? तो इसका आंसर जो है आपका छः माह हो जाएगा। इसका आंसर जो है आपका छः माह हो जाएगा। बिहार में पहली बार जो है राष्ट्रपति शासन कब लगा था? बिहार में पहली बार जो है राष्ट्रपति शासन जो है आपका उन्नीस सौ अड़सठ से उनहत्तर के मध्य लगा था। चलिए आगे अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार में ग्रामीण तथा शहरी जनसंख्या का प्रतिशत क्रमशः क्या है? तो इसका जो है अट्ठासी दशमलव सात परसेंट एवं ग्यारह दशमलव तीन परसेंट। अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या भारत में तीसरे स्थान पर है। पहले तथा दूसरे स्थान स्थान पर कौन से राज्य हैं? तो देखिए आपका जनसंख्या के अनुसार बोल रहा है, तो पहले जो है आपका फर्स्ट नंबर पे आपका उत्तर प्रदेश है, दूसरा पे जो है महाराष्ट्र है और तीसरा पर जो है अपना बिहार है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिहार का पहला दूरदर्शन केंद्र जो है कहाँ स्थापित किया गया था? यानी कि पहला दूरदर्शन केंद्र जो है बिहार में कहाँ स्थापित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा मुजफ्फरपुर। अगला क्वेश्चन है, बिहार की प्रथम चीनी मिल मढ़ौरा सारण में जो है इसका स्थापना जो है किस वर्ष की गई थी? तो इसका आंसर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि उन्नीस सौ चार में। अगला क्वेश्चन है, बिहार का कौन सा जिला पड़ोसी देश नेपाल के साथ साझा नहीं करता है? नेपाल के साथ जो है साझा नहीं करता है वह कौन सा जिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा शिवहर। बिहार के किस क्षेत्र में धारवाड़ चट्टान पाए जाते हैं? बिहार के किस क्षेत्र में धारवाड़ चट्टान पाए जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दक्षिण पूर्व में। अगला क्वेश्चन है कि गंगा के मैदानी क्षेत्रों की पुरानी कछारी मिट्टी निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा बांगर। आपको पता है कि दो तरह के होता है, पुरानी और एक नई। तो नया वाला को खादर और पुराना वाला को बांगर, ठीक है। ऐसे भी हम सभी जानते हैं कि लोग खाने के लिए पसंद करता है नया, तो खा खाने यानी खादर और नया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, समुद्र तल से बिहार की औसत ऊंचाई कितने मीटर है? समुद्र तल से बिहार की जो है औसत ऊंचाई कितनी मीटर है? तो तिरपन मीटर। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की भू आकृति निम्न में, में से सामान्यतः किस प्रकार की है? सामान्यतः किस प्रकार की है? तो इसका आंसर हो जाएगा आयताकार। आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, कोपेन के अनुसार उत्तरी बिहार की जलवायु को किस प्रकार विभाजित किया गया है? किस प्रकार विभाजित किया गया है? तो इसका आंसर जो हो जाएगा आपका C W G, C W G. अगला क्वेश्चन है, बिहार का अधिकांश भाग निम्न में से किस प्रकार की मिट्टी से आच्छादित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कछारी मिट्टी, ऑप्शन ए कछारी मिट्टी। अगला क्वेश्चन है, बिहार के कितने प्रमंडल से होकर गंगा नदी प्रवाहित होती है? बिहार के कितने प्रमंडल से होकर गंगा नहीं नदी प्रवाहित होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि सात प्रमंडलों से। अगला क्वेश्चन है, ककोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में है? तो ये जो है आपका नवादा जिला में, ककोलत जलप्रपात जो है नवादा जिला में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से निम्न में से कौन सा जलकुंड राजगीर में स्थित नहीं है? राजगीर में स्थित नहीं है। देखिएगा ये चार जो दिया हुआ है इसमें से तीन जो है आपका राजगीर में है और एक राजगीर में नहीं है। तो वो कौन है? तो वो लक्ष्मण कुंड है। ये जो है आपका राजगीर में नहीं है। अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस जिला को मक्का का घर कहा जाता है? बिहार के किस जिला को मक्का का घर कहा जाता है? तो बेगूसराय को। देखिए दोस्तों, ये पचास क्वेश्चन का सेट था और हमें उम्मीद है कि ये पसंद आपको आया होगा। अगर बिहार एस का एग्ज़ाम देना है तो आप सभी इस, इसको देख करके ज़रूर जाइएगा। और ये सीरीज़ जो है हम, हमारा प्रयास रहेगा कि प्रतिदिन एक सेट दिया जाए जो आठ से दस मिनट में जो हो उसमें आपका कवर किया जाए। तो चलिए दोस्तों, अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए। तो आज भर इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।